हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद होगा कि अच्छे होंगे। मैं पूनम चौहान आज लेके आई हूँ दोस्तों दाल पापड़ी, जो मैं घर पे बनाऊँगी। और ये मैंने चने की दाल ली है दोस्तों, इसको धो लिया है, आधा कटोरी है। तो दो प्याज, दो टमाटर और लहसुन अदरक का पेस्ट है दोस्तों। एक हरा लहसुन है, चार हरी मिर्च है, गरम मसाला, धनिया पाउडर, आम का अचार, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा रेड चिल्ली पाउडर है दोस्तों। और इधर मैंने जो प्याज ली है दोस्तों, उसको कट कर लिया है लंबा लंबा, और जो हरी मिर्च मैंने ली है उसको भी लंबा लंबा कट कर लिया है दोस्तों। तो मैंने तेल रख दिया है गर्म होने के लिए। अभी तेल गर्म हो चुका है, उसमें मैं जीरा डाल रही हूँ दोस्तों, और इसको मैं अच्छे से गर्म करूँगी। प्याज और हरी मिर्च को मैं साथ में डाल दूँगी लाल होने के लिए। थोड़ा से लाल हो जाएगा तो फिर मैं जो अदरक और लहसुन का पेस्ट है दोस्तों, उसको मैं डाल दूँगी इसमें। उसको भी मैंने डाल दिया है लहसुन अदरक के पेस्ट को दोस्तों। इसको अच्छे से मैं चला लूँगी कि थोड़ा सा इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। अभी मैं टमाटर डाल दूँगी। टमाटर डालने के बाद जो मैंने मसाले लिए थे दोस्तों, वो डाल दूँगी। आप, आपके पास अगर आम का अचार ना हो दोस्तों तो आप चाहे तो नींबू भी डाल सकते हैं, उससे भी खट्टा हो जाएगा। तो अभी मैं जो चने की दाल धोई थी उसको भी मैं डाल दूँगी और इसको भी मैं अच्छे से चला दूँगी दोस्तों। जो हमारी चने की दाल है, ऊपर से मैं थोड़ा से कस्तूरी मेथी डाल रही हूँ। आप चाहे तो धनिया धनिया भी डाल सकते हैं। तो ऊपर से मैंने कस्तूरी मेथी डाली, अभी स्वाद अनुसार नमक डाल दूँगी। और इसको मैंने जो थोड़ा सा पानी डाल के बॉईल करना है दोस्तों। ऐसा बनाना कि न दाल गले और अच्छे से हो जाए, लेकिन दाल ना गले। मतलब जैसे जैसे हम लोग अरहर की दाल बनाते हैं ना तो ऐसा ना गले। तो जो ने मैंने लहसुन लिया था, उसका डंठल मैंने निकाल दिया, जो पत्ती थी उसको भी मैंने कट कर लिया है। तो मैं धनिया पत्ती नहीं डाल रही हूँ दोस्तों, लहसुन की पत्ती डाली और इसको मैं ढक्कन, कुकर का ढक्कन लगा दूँगी। दो से तीन सीटी लगाऊँगी दोस्तों। इधर मैंने मैदे में दो कटोरी मैदा लिया है, छोटी कटोरी, काली, काला तिल और जवाइन और कस्तूरी मेथी डालूँगी दोस्तों। और थोड़ा से मैं इसमें तेल डाल के मोइन दे के एक अच्छा से जैसे हम लोग नॉर्मल रोटी बनाते हैं वैसा ही आटा गूँथ लूँगी।
इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और देखिए दोस्तों, आटा हमारा गूँथ चुका है मैदे का। इसको मैं ढक के आधे घंटे के लिए रख दे रही हूँ दोस्तों। इधर अभी मैंने चटनी बनाने जा रही हूँ। तो इधर थोड़ा सा धनिया लिया है, जो लहसुन का डंठल था उसको मैंने लिया है दोस्तों। और चार हरी मिर्च, इसकी मैं चटनी बनाऊँगी, जो हमारे दाल पापड़ी में काम देगी चटपटी सी। तो उसको मैं मिर्च को मैं काट ले रही हूँ और उसका मैं एक चटनी सी, चटनी बनाऊँगी अच्छे से। आप चाहे तो इसमें पुदीना भी ले सकते हैं दोस्तों, जो आपको अच्छा लगे। मैंने नहीं लिया है पुदीना, आप चाहे तो ले सकते हैं पुदीना। इसमें दोस्तों आधा चम्मच मैं नमक डाल के चटनी बना लूँगी। और इधर मैंने चार प्याज लिया है दोस्तों, दो अनार लिया है। प्याज मैं काट लूँगी, अनार के दाने निकाल लूँगी। और इधर हमारी दाल पक चुकी है दोस्तों, हम देख सकते हैं। मुझे ऐसी ही दाल चाहिए थी। ये दाल हो चुकी है दोस्तों और मुझे गलानी नहीं थी। इधर मैंने एक चम्मच घी लिया है। घी तो जमा है तो इसलिए आधा ही चम्मच दिख रहा है दोस्तों। अभी पिघल गया तो एक चम्मच से ज़्यादा ही है। थोड़ा सा मैंने उसमें सरसों डाला है दोस्तों, कड़ी पत्ता से मैं उसमें तड़के लगाऊँगी। आप चाहे तो कुछ भी से जो आपको पसंद है उससे आप तड़के लगा सकते हैं। और इधर हमारा दाल रेडी हो चुकी है दोस्तों। और मैंने आटे को थोड़ा सा मसल उसल के अच्छे से कर लिया है। अभी मुझे इसकी पूड़ी बेलनी है दोस्तों। एक जैसे आप रोटी बनाते हैं ना, वैसे ही नॉर्मल सी रोटी के शेप में एक पूड़ी बनानी है। अब जै, जैसी आपको अच्छी लगे मोट पतील, वैसे तो पतीली अच्छी रहती है तो थोड़ा कुरकुर रहेगी, क्रिस्पी रहेगी तो पतीली अच्छी रहेगी। तो आप चाहे ज़्यादा से ज़्यादा पतली ही रहे, इसको एकदम बड़ी बेलना है और पतला ही बेलना है। और ये बहुत अच्छा बनता है दोस्तों, कुरकुर सा क्रिस्पी। ये पता नहीं चलेगा कि हम बाहर खा रहे हैं कि घर बना के खा रहे हैं, ऐसा टेस्ट आता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। अभी जो मैंने एक कांटा वाला चम्मच लिया है दोस्तों, इसको हमें ऐसे ही दोनों साइड से करना है कि हमारी जो हम पूड़ी फ्राई करें तो तेल में जाके फूले ना, और ये अच्छे से हो भी जाए और फूले भी ना दोस्तों। तो इसको हम ऐसे ही कर लेंगे।
इसमें अच्छे से हम इसको ऐसे चम्मच की मदद से हम अच्छे से इसको कर लेंगे। और आप लोग मेरी वीडियो देखते हैं दोस्तों, उसके लिए धन्यवाद। दिल से कमेंट करते हैं उसके लिए भी धन्यवाद दोस्तों। और जो मेरे चैनल पे नए हैं दोस्तों, वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और इधर देखिए दोस्तों, एक साइड हमारा हो चुका है, अभी हम दूसरे साइड भी कर लेंगे। अभी हम दूसरे साइड भी करें, मैंने पूरी रोटी को पलट दिया है। रोटी बोले या पूड़ी बोले, जो आपको अच्छा लगे वो आप बोल सकते हैं। तो मैंने दूसरे साइड भी इसको मैं कर लूँगी अच्छे से दोस्तों। टाइम तो थोड़ा लगता है लेकिन अच्छे से हो जाती है। अब इसको हम फ्राई करेंगे तेल में दोस्तों। आप आराम से, तेल हमारा गरम है दोस्तों, इसको हम आराम से फ्राई करेंगे। ऐसे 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 कर लेंगे तो अच्छे से हमारी पूड़ी फैल के अच्छे से होगी। इसको हम एक साइड फ्राई हो चुका है दोस्तों, दूसरी साइड हम करेंगे। इसको दबाना नहीं, नहीं तो बीच में से टूट जाएगा। तो हम थोड़ा सा ऐसे ऐसे कर रहे हैं क्योंकि एकदम कड़क हो चुका है। इधर हमने एक और पूड़ी बेली है दोस्तों, उसको भी हम कांटे से ऐसे कर लेंगे और हमारी पूड़ी हो रही है। तो हमने सोचा कि एक और हम बना लें। इसको भी हम ऐसे ही कर लेंगे कांटे से। इसको भी हम उलट पलट के अच्छे से चम्मच की वजह से, चम्मच की सहायता से हम ऐसे भी कर लेंगे दोस्तों। और इधर हम भी पीछे साइड, आगे साइड, दोनों साइड हम कर लेंगे। और इधर हमारी पूड़ी एक रेडी हो चुकी है दोस्तों, इसको मैं निकाल लूँगी। आप देख सकते हैं दोनों साइड हमारा अच्छे से गोल्डन कलर हो चुका है। तो अभी हम दूसरी पूड़ी भी डाल देंगे और इसको भी हम वैसे ही फ्राई कर लेंगे दोस्तों। आपको छोटी बनानी, आप छोटी भी बना सकते हैं, बड़ी बनानी बड़ी भी बना सकते हैं दोस्तों। जैसे आपको अच्छी लगे उस शेप में बना सकते हैं। लेकिन एक बार ज़रूर बना के खाइएगा दाल पापड़ी। आप होटल से भी खाना भूल जाएँगे जो आप घर पे बनाएँगे। तो इसको भी मैं निकाल लूँगी अच्छे से दोस्तों, आप देख सकते हैं। इधर मैंने दो प्लेट लिया है दोस्तों, जो बाहर मार्केट में मिलता है आसानी से, वैसा ही मिलता है, मतलब उसी प्लेट में मिलता है, ऐसे ही प्लेट में। तो ऐसे मैंने भी लिया है। तो इसको हम दोनों प्लेट को मैं दो दो, दोनों, दो पूड़ी हम लगा देंगे। इधर जो हमारी, जो हमने तैयार किया है सभी चीज़, कांदे, दही है, धनिया है, इमली और खजूर की चटनी है दोस्तों। अनारदाना जो है, सारे हमने रख लिए हैं। और जो मैंने एक पूड़ी में धनिया और जो लहसुन, हरी मिर्च की चटनी थी दोस्तों, उसको मैं लगा रही हूँ। इसको अच्छे से चारों तरफ़ लगाना है। और अभी मैं दूसरे में भी लगाऊँगी। मैं दो प्लेट तैयार कर रही हूँ। मुझे दोनों बेटे को अपने सब करना है। आप चाहे अपने लिए किसी के लिए बना सकते हैं। तो इसमें भी मैं लगा रही हूँ। चटनी हमारी तीखी नहीं है क्योंकि हमने जो हरी मिर्च ली थी जो दोस्तों ज़्यादा तीखा नहीं है। और ये हमारी इमली और खजूर की चटनी है दोस्तों, खट्टी मीठी। हमने गुड़ डाल के बनाई है। तो इधर जो हमने डाल लिया है इमली की चटनी दोस्तों। अभी हम चने की दाल डाल रहे हैं। ये दाल हमारी थोड़ी थोड़ी मतलब जो थोड़ा सूखा टाइप है दोस्तों, पानी साइड पानी टाइप मत बनाइएगा, नहीं तो ये जो हमारी पापड़ी है वो गल जाएगी। इसलिए थोड़ा सूखा ही रहेगा तो अच्छा रहेगा। तो इसको हम फैला लेंगे अच्छे से। आप चाहें तो इसमें और कुछ भी जो आपको अच्छा लगे वो भी डाल सकते हैं दोस्तों। ऊपर से मैं थोड़ा से चटनी डालूँगी खजूर और इमली की। फिर उसके बाद दोस्तों इसमें हम डालेंगे कांदे, थोड़े से, ज़्यादा नहीं, थोड़े से कांदे डालेंगे। और फिर उसके बाद दोस्तों दही डालेंगे इसमें। आप चाहें तो और कुछ भी ले सकते हैं। तो इधर मैंने एकदम सूखी दही ली है दोस्तों, पानी वाला आप मत लीजिएगा, नहीं तो ये भीग जाएगा। तो मैंने सूखी वाली दही ली है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ऊपर से हम दोस्तों इसमें काले नमक डाल रहे हैं और जीरे पाउडर है, भुने जीरे पाउडर, उसको भी हम डाल लेंगे दोस्तों। इससे एकदम चटपटा सा खट्टा मीठा तीखा हर चीज़ का स्वाद आएगा बाहर जैसा। तो ऊपर से हम इसमें अनार दाने डालें। अनार बिना चाट पापड़ी तो अच्छी नहीं है, अधूरा अधूरा है दोस्तों। तो ऊपर से हम अनार दाने डाल रहे हैं। अभी ऊपर से हम हरी धनिया छिड़क रहे हैं दोस्तों। और ऊपर से फिर हम हरी धनिया छिड़कने के बाद सेव लिया है दोस्तों हमने। बाहर मार्केट से मंगाया है, मैंने घर पे नहीं बनाया दोस्तों, तो मैंने बाहर से मंगाया है। और इसमें जो हम ऊपर से हम थोड़ा से नींबू का रस डाल रहे हैं, इसमें कुछ अलग ही फ्लेवर आएगा दोस्तों। और ऊपर से हम अनारदाने डाल रहे हैं सजाने के लिए। ऊपर से हम इसमें थोड़ी सी दही डाल रहे हैं, थोड़ी सी हरी चटनी।
थोड़ी सी इमली चटनी, इमली खजूर की चटनी दोस्तों। आप चाहे तो और कुछ भी आपको कम बेसी लगे वो भी आप बढ़ा सकते हैं। हमारा नाश्ता रेडी हो चुका है दोस्तों, आप लोग भी आके खा लीजिए। अभी मैं जा रही हूँ सब करने, आप लोग भी आके खा लीजिए दोस्तों। प्यारे प्यारे कमेंट ज़रूर करना। फिर कोई नई वीडियो लेके मिलूँगी। मैंने अपने बेटे को सब किया है दोस्तों, कहीं भी मेरी बात का बुरा लगा हो दोस्तों उसके लिए सॉरी। फिर कोई नई वीडियो लेके आऊँगी दोस्तों आप लोग के सामने। बाय दोस्तों।